हाय एवरीवन, आप में से काफ़ी सारे स्टूडेंट्स पूछते हैं कि मैम हम लोगों को प्रैक्टिस करना है क्वेश्चंस, हम लोग कहाँ से क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करें, कहाँ से करें, reasoning में puzzles और सीटिंग अरेंजमेंट्स अच्छे लेवल की सॉल्व करनी है तो कहाँ से करें। आप सभी को पता है कि मैं आप सभी को चेकलिस्ट देती हूँ। चेकलिस्ट क्या है? कुछ नहीं है, एक फ्री पीडीएफ, कंप्लीटली फ्री, जो आपको दी जाती है। कोई भी स्टूडेंट उस चेकलिस्ट को, उस पीडीएफ को सॉल्व कर सकता है। अब ये चेकलिस्ट जो है, ये पीडीएफ जो है, ये कहाँ पर मिलती है? आपको Telegram Channel पर मिलती है। आपको किस तरीके से वहां तक पहुंचना है, at the rate Parul ma'am आप टेलीग्राम के Search Bar में डालेंगे। टेलीग्राम के Search Bar में जब आप at the rate Parul ma'am, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, आप डालेंगे तो आपको मिलेगा reasoning checklist by Parul Gera. आपको नीचे ये भी दिखा रहा है। तो जो एक्चुअल चैनल है वो ये है जिसमें 83,000 से ज़्यादा सब्सक्राइबर्स हैं। बाकी इस तरीके के चैनल्स दिखाएगा, reasoning checklist PDF, Parul ma'am reasoning, Parul ma'am reasoning, ये फेक चैनल्स हैं। ये सही चैनल है तो यहाँ पर आपको ज्वाइन होना है। आपको हफ्ते के चार पाँच दिन, हफ्ते के पाँच दिन, मंडे से लेकर फ्राइडे तक आपको हर रोज़ चेकलिस्ट मिलती है और इससे पहले आपको सैटरडेज तक भी मिल रही थी। पर मैं क्यों ही बता रही हूँ आप सभी को, मुझे लगता नहीं है इस चीज़ की ज़रूरत है आप सभी को। आप सभी स्टूडेंट्स बोलते रहते हैं मैम हमको कंटेंट चाहिए, कंटेंट चाहिए। अब आप खुद बताओ, 83,000 से ज़्यादा सब्सक्राइबर्स हैं और आप में से कितने बच्चे हैं जो एक्चुअली इस चेकलिस्ट को सॉल्व करते हैं? मुझे चेकलिस्ट देते हुए लगभग एक साल हो गया है। कुछ पॉजिटिव मुझे नजर आए कि हाँ एक्चुअली आप बच्चे उसका फायदा उठा रहे हो और लैक्स ऑफ इन्वेस्टमेंट हो चुकी है बच्चों। कंटेंट टीम कंटेंट बनाती है, प्रूफ रीडिंग होती है, उसके बाद में इनको एक प्रॉपर फॉर्मेट में, डिजाइन में आपको दिया जाता है। आप ही बताइए कि मैं क्या करूं। मैं सोच रही हूं कि मैं checklist, this checklist thing I should close, मुझे बंद कर देनी चाहिए। बोलते हैं आप सभी के सभी स्टूडेंट्स मैम हमको मेंस का कंटेंट भी दे दो, हमको पूरे पूरे मॉक्स फ्री में दे दो। अरे जो तुमको मिल रहा है तुम वो तो कर लो। और ये जो चेकलिस्ट है इसका जो लेवल है बहुत ज़्यादा अच्छा है। अगर 2 से 3 महीने आप इस चेकलिस्ट को सॉल्व करते हैं, इसमें बहुत सारी चेकलिस्ट ऑलरेडी पड़ी है, 2 से 3 महीने रेगुलरली अगर आप चेकलिस्ट सॉल्व कर लेते हैं आपको कितनी इंप्रूवमेंट नजर आएगी आएगी, लेकिन आप करते नहीं हैं। जो बच्चे इसको सॉल्व कर रहे हैं उनको एक्चुअली पता होगा कि उनको एक्चुअली उनकी पजल सीटिंग अरेंजमेंट में कितनी इंप्रूवमेंट आई है। और चेकलिस्ट में ऐसा नहीं कि सिर्फ puzzles, मैं puzzles भी देती हूँ, सीटिंग अरेंजमेंट्स भी देती हूँ, साथ में मिसलेनियस क्वेश्चंस भी देती हूँ, सब कुछ एक कंप्लीट पैक्ड चेकलिस्ट होती है, कंप्लीट पैकेज होता है पीडीएफ में। लेकिन आप लोगों को शायद नहीं चाहिए है, तो इसीलिए मैं सोच रही हूँ कि मैं इसको अभी क्लोज कर दूं। आप ही बताइए मुझे क्या करना चाहिए। आप लोग फ़ायदा नहीं उठा रहे हैं, आपको कुछ दिया जा रहा है, उस पर ऐसे ही एक्सपेंडिचर हुए जा रहा है हुए जा रहा है, फिर तो कोई फ़ायदा नहीं है ना। आप लोगों के लिए है, लेकिन आप लोग फ़ायदा तो उठाइए। मुझे तो नहीं समझ में आ रहा कि मैं इस चीज़ को आगे लेकर चलूँ या ना लेकर चलूँ, मुझे एक्चुअली नहीं समझ में आ रहा। प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। ये तो बात हुई चेकलिस्ट की। <clears throat> फैब का महीना चल रहा है और आपके एग्ज़ाम्स अगस्त के महीने में, लगभग अगस्त के महीने में स्टार्ट हो जाएंगे। तो अगस्त से अगर आपके एग्ज़ाम स्टार्ट हैं तो आपकी नोटिफिकेशन ऐसा ही लगा लो, जून के बाद जून में लगभग आपकी ऐसे नोटिफिकेशन आ जाएगी। तो आप में से बहुत से बच्चे ऐसे भी हैं जो सोच रहे हैं कि चलो अगस्त में पेपर है, हम लोग तीन महीने पहले सब्सक्रिप्शन ले लेंगे, है ना। ऐसे काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हैं जो सोच रहे होंगे कि चलो तीन महीने पहले ले लेंगे, और ये सोचते हैं कि तीन महीने का सब्सक्रिप्शन लेने के बाद इस साल के एंड तक हमारे एग्जाम्स होने हैं, तो तब तक हम लोग इस साल में कोई ना कोई नौकरी निकाल ही लेंगे बैंकिंग की। तो मैं आपका ये भ्रम यहाँ पर दूर करना चाहती हूँ, नहीं निकाल सकते अगर आप तीन महीने पहले सब्सक्रिप्शन लेने का सोच रहे हैं। अगर आप सही समय पूछ रहे हैं कि सही समय क्या है सब्सक्रिप्शन लेने का, तो सही समय अभी है सब्सक्रिप्शन लेने का। आपके एग्जाम्स छः महीने सात महीने दूर हैं अभी। इन छः महीनों में आप बहुत ही अच्छे से अपना कंप्लीट बेसिक से लेकर हाई लेवल तक के कॉन्सेप्ट्स को क्लियर कर सकते हो। वेट मत करो, अभी सही समय है सब्सक्रिप्शन लेने का। तो जो भी स्टूडेंट्स लेना चाहते हैं ले सकते हैं। अब आपको क्या करना है, जो स्टूडेंट्स unacademy पर नहीं है, unacademy का लर्नर्स ऐप आप डाउनलोड करेंगे। ऐप डाउनलोड करने के बाद में आप अपना कैटेगरी चूज़ करेंगे Bank Exams, और वो चूज़ करने के बाद सिंपली आपको वैसे लॉगिन करना है। तो आपको कौन सा सब्सक्रिप्शन लेना है, तीन तरीके के सब्सक्रिप्शन है, एक है प्लस, आइकॉनिक और लाइट। लाइट में आपको कुछ लेसन्स वगैरह, कोर्सेज वगैरह नहीं मिलते हैं, प्लस और आइकॉनिक में आपको कोर्सेज मिलते हैं। आइकॉनिक थोड़ा सा महंगा होता है, प्लस बिल्कुल सही है, जो आपको चाहिए वही है। तो जब आप किसी एक प्लेटफॉर्म पर आ जाते हो, आपकी जो तैयारी है ना वो एक बिल्कुल ऑर्डर, कहते हैं ना, ऑर्डर में चलती है, एक सही ऑर्डर में चलती है, एक प्लान्ड वे में चलती है, ऑर्गेनाइज्ड वे में चलती है। तो आप अपने सिलेक्शन के करीब पहुंच जाते हो। और यहीं पर सभी के सभी गलती करते हैं ये सोचकर कि हम लोग तीन महीने पहले ले लेंगे। तीन महीने में कौन सी तैयारी कर लोगे? तीन महीने में तो आप अपना सिलेबस कंप्लीट करोगे, प्रैक्टिस कब करोगे? और बिना प्रैक्टिस के आप नहीं निकाल सकते हो, नहीं निकाल सकते हो बैंकिंग का paper. It's all about practice, practice and practice.
I know मेरी बातें थोड़ी सी अभी आपको लग रही होंगी, बट मैं, मेरा बच्चे बनता है मैं आपको सही डायरेक्शन में, सही दिशा में लेकर जाऊं। सही समय है, सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं ले लीजिए। कोड आपको याद रखना है, इट्स PO10, आपका कोड है PO10। बड़े ही आसानी से आप सभी याद रख सकते हैं इसको। कैसे बैंकर बनना है आप सभी को, PO बनना है, PO10 code use करना है। सभी एजुकेटर्स, ऐसा नहीं है कि सब्सक्रिप्शन लेने के बाद आप सिर्फ मेरी क्लासेस अटेंड कर सकते हो, नहीं, सभी एजुकेटर्स की क्लासेस, हमारे इंडिया के जो टॉप एजुकेटर्स हैं वो इस प्लेटफॉर्म पर हैं। तो इससे ज़्यादा, इससे ऊपर और आपको क्या ही चाहिए बताओ। और मल्टीपल एजुकेटर्स हैं, आपको अपने लिए जो बेस्ट लगता है आप उसको चूज कर सकते हो। अपना समय मत बर्बाद कीजिए। अगर आपकी पॉकेट अलाउ करती है, सब कुछ सही है, आप ले सकते हैं। अगर आप ये सोच रहे हो 3 महीने के बाद नहीं, तो मेरी बात मानकर 3 महीने बाद नहीं, अभी सब्सक्रिप्शन ले लीजिए। अगर अब सब्सक्रिप्शन ले लोगे तो चांसेस हैं पूरे पूरे कि आप इस साल का पेपर निकाल सकते हो। अगर आप 3 महीने बाद लेते हो ये सोचकर कि 3 महीने पहले में हो जाएगा, नहीं, नए सिरे, नए सिरे से शुरुआत करोगे तो नहीं होगा, बिल्कुल भी नहीं होगा। ठीक है, तो आपको याद रखना है कोड PO10। और please please tell me in the comment section कि आपको, मतलब मैं क्या करूं चेकलिस्ट का, मुझे एक्चुअली अभी इस टाइम पर मैं बता नहीं सकती कि मैं क्या ही करूं, नहीं समझ में आ रहा। आपको मिल रही है, फ़ायदा उठाइए, बस मैं यही कहूँगी और इससे ज़्यादा कुछ नहीं कह सकती। Bye bye everyone, take care, ध्यान रखिए और पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए।